नमस्कार, din bhar की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आंचल। आज इस बुलेटिन में बात होगी असम के सीएम पर राहुल गांधी के बड़े आरोप की, bharat jodo nyay yatra के बढ़ते समर्थन की, बात करेंगे नीतीश कुमार की राज्यपाल से मुलाकात की, आंध्र प्रदेश में YSRCP को लगे जोर के झटके की, जानेंगे मराठा आरक्षण आंदोलन के सामने कैसे बैकफुट पर आई शिंदे सरकार, और बुलेटिन के आखिर में देखेंगे जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी है तिरछी नजर। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से आपको कराएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अयोध्या को लेकर सरकार के तमाम इंतजामों के दावों की खुली पोल, पहले ही दिन दिखी अव्यवस्था, रामलला के दर्शन करने पहुंचे लोगों पर लाठीचार्ज। टीएमसी नेता महुआ मोइत्रा की बढ़ी मुश्किलें, आरोप लगाने वाले वकील देहाद्राई को सीबीआई ने भेजा समन। राजस्थान में राजीव गांधी युवा मित्र योजना को लेकर विधानसभा में भजनलाल सरकार और कांग्रेस के बीच दिखी तकरार, सरकार की तरफ से जवाब न मिलने पर विपक्ष ने किया वॉकआउट। शेयर बाजार में बड़ी गिरावट, सेंसेक्स 1053 अंकों की गिरावट के साथ 70,371 अंक पर हुआ बंद। निफ्टी 333 अंकों की गिरावट के साथ 21,239 अंक पर हुआ बंद। तो ये थी सुर्खियां। अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। राहुल गांधी की bharat jodo nyay yatra जब से असम पहुंची है तभी से यात्रा को लेकर बवाल मचा हुआ है। कांग्रेस का दावा है कि राज्य के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा डरे हुए हैं और वो यात्रा में रुकावट डाल रहे हैं। बार बार हमें रोका जा रहा है, पहले अनुमति दी जाती है और फिर खारिज कर दी जाती है। और जब कांग्रेस की यात्रा गुवाहाटी में प्रवेश कर रही थी तो उसे आने से रोक दिया गया, जिसके बाद जमकर बवाल मच गया। राहुल गांधी पर एफआईआर दर्ज करने के आदेश भी दे दिए गए हैं। तो क्या अब राहुल गांधी को गिरफ्तार करवाएंगे हिमंत बिस्वा शर्मा? देखिए इस रिपोर्ट में।
bharat jodo nyay yatra के 10वें दिन जमकर हंगामा मचा। एक दिन पहले राहुल गांधी को असम में मंदिर जाने से रोका गया था, तो अब उन्हें गुवाहाटी आने से रोक दिया गया। राहुल अपने काफिले के साथ गुवाहाटी शहर के बीच से गुजरना चाहते थे, लेकिन प्रशासन ने इसकी इजाजत नहीं दी। पुलिस ने गुवाहाटी सिटी जाने वाली सड़क पर बैरिकेडिंग कर दी थी। इसके बाद कांग्रेस समर्थक पुलिस से भिड़ गए। एक तरफ हजारों की संख्या में कांग्रेस के कार्यकर्ता थे, तो दूसरी तरफ असम पुलिस के जवान जो सरकार के आदेश पर राहुल गांधी का रास्ता रोक रहे थे। बाद में यात्रा गुवाहाटी बाईपास के रास्ते से आगे बढ़ गई। घटना को लेकर राहुल गांधी ने कहा कि जिस रास्ते पर हमारी यात्रा को रोका गया है, उसी रास्ते से बजरंग दल और जेपी नड्डा की रैली निकली थी। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने रास्ते पर बैरिकेड हटाए, लेकिन हमने कानून नहीं तोड़ा है। लेकिन ये नहीं सोचना चाहिए कि कांग्रेस का कार्यकर्ता कमजोर है, कांग्रेस का कार्यकर्ता बब्बर शेर है। राहुल गांधी ने कहा कि वो यूनिवर्सिटी में छात्रों के साथ बातचीत करना चाहते थे।
ये समझना चाहता था कि आप किन मुश्किलों का सामना कर रहे हैं, लेकिन देश के गृह मंत्री ने असम के मुख्यमंत्री को फोन किया और फिर असम के मुख्यमंत्री ने आपकी यूनिवर्सिटी के लीडर्स को फोन करके कहा कि राहुल गांधी को स्टूडेंट्स से बात न करने दी जाए। ये बेहद जरूरी है कि आप जिसे सुनना चाहते हैं उसे सुनने की आपको इजाजत दी जाए। उन्होंने यूनिवर्सिटी जाने से रोका, लेकिन स्टूडेंट्स खुद ही मिलने के लिए आ गए। राहुल गांधी ने कहा कि आपसे कहा जा रहा है कि आपको आंखें बंद करके आरएसएस और इस देश की सरकार की बातें माननी है। आप अपनी बात नहीं रख सकते, आपको अपना इतिहास भूलना होगा, आपको गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है। दूसरी ओर असम के सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा ने राज्य के डीजीपी को आदेश दिए कि वो राहुल गांधी के खिलाफ कांग्रेस कार्यकर्ताओं को उकसाने का मामला दर्ज करें। और इधर कांग्रेस के नेताओं का दावा है कि यात्रा का रास्ता रोककर हिमंता एक तरह से कांग्रेस की ही मदद कर रहे हैं, जिससे जनता में बीजेपी के खिलाफ गुस्सा बढ़ रहा है।
राहुल गांधी पर एफआईआर कर कहीं बीजेपी उल्टा तो नहीं फंस जाएगी, क्योंकि यात्रा का समर्थन बढ़ता ही जा रहा है और पूरा इंडिया गठबंधन अब राहुल गांधी के साथ मजबूती के साथ खड़ा हुआ नजर आ रहा है। राहुल गांधी ने भी इसे लेकर बड़ा दावा कर दिया है। तो क्या कहा है राहुल गांधी ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
bharat jodo nyay yatra इस समय पूरे देश के दिलो दिमाग पर छाई हुई है। यात्रा को लेकर बीजेपी का डर साफ साफ दिखाई दे रहा है। पूरा इंडिया यात्रा के साथ दिखाई दे रहा है। राहुल गांधी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी साफ कर दिया है कि बीजेपी डरी हुई है। bharat jodo nyay yatra 25 जनवरी तक असम में रहेगी, उसके बाद ये पश्चिम बंगाल में प्रवेश कर जाएगी। और राहुल गांधी ने ये साफ कर दिया है कि पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी भी यात्रा का हिस्सा बनेंगी, उन्हें जरूर आना भी चाहिए। राहुल ने कहा कि जल्द ही इंडिया में सीटों के बंटवारे का काम पूरा हो जाएगा। इस बीच बिहार में भी bharat jodo nyay yatra को लेकर तैयारियां हो चुकी है। 29 जनवरी को यात्रा बंगाल के सिलीगुड़ी से बिहार के किशनगंज में प्रवेश करेगी। ये 31 जनवरी तक बिहार में रहेगी। इसके बाद एक बार फिर पश्चिम बंगाल में पहुंचेगी। लेकिन इन 3 दिनों में बिहार के 4 जिलों को न्याय यात्रा कवर करेगी। बिहार कांग्रेस नेता प्रेमचंद्र मिश्रा ने कहा कि यात्रा किशनगंज से पूर्णिया की ओर रवाना होगी। पूर्णिया में एक बड़ी रैली होगी। रैली में गठबंधन के सहयोगियों को भी न्योता भेजा गया है। नीतीश कुमार, लालू यादव की ओर से इसमें शामिल होने की सहमति भी मिल गई है। नीतीश कुमार अगर किसी कारण से नहीं आएंगे तो अपना प्रतिनिधि भेजेंगे। इसके अलावा गठबंधन सहयोगियों जैसे सीपीआई और सीपीआईएम के राज्य नेताओं के अलावा सीपीआई एमएलए के महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य को भी आमंत्रित किया गया है और वे यात्रा को अपना समर्थन देने के लिए सहमत हुए हैं।
नीतीश कुमार राहुल गांधी के साथ भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होंगे, ये तो साफ हो गया है। तो बीजेपी और उसके सहयोगियों की तरफ से दावे जो किए जा रहे थे कि नीतीश कुमार तो पलटी मारने वाले हैं, और जब नीतीश पटना में राज्यपाल से मिलने राजभवन पहुंचे तो एनडीए की तरफ से बड़े दावे भी शुरू हो गए थे। तो क्या पलटी मारेंगे नीतीश कुमार, देखिए इस रिपोर्ट में।
बिहार के सीएम नीतीश कुमार की पटना में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अल्रेक से मुलाकात हुई।
ये मुलाकात करीब 50 मिनट चली और मुलाकात के बाद नीतीश कुमार मीडिया से बात किए बिना ही निकल गए। इसके बाद से तमाम तरह की चर्चाएं शुरू हो गई। एनडीए की ओर से दावा किया गया कि नीतीश अब पलटी मारने वाले हैं। दरअसल राज्यपाल से मुलाकात से पहले नीतीश कुमार और tejashwi yadav एक कार्यक्रम में साथ साथ थे, लेकिन जब राजभवन जाने की बारी आई तो नीतीश के साथ तेजस्वी नहीं बल्कि जेडीयू के मंत्री थे। ऐसे में बीजेपी की तरफ से दावा किया गया कि सरकार में सब कुछ ठीक नहीं है, तो क्या सच में नीतीश पलटी मार रहे हैं? दरअसल नीतीश कुमार संसदीय कार्य और वित्त मंत्री विजय चौधरी के साथ राज्यपाल से मिलने के लिए पहुंचे थे। ये मुलाकात बजट सत्र को लेकर बताई जा रही है और इसलिए नीतीश कुमार के साथ वित्त मंत्री भी थे। इसके साथ ही बिहार की 7 यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर की नियुक्ति भी होनी है। इसे लेकर सर्च कमेटी ने कैंडिडेट्स के नाम फाइनल कर लिए हैं। हालांकि अंतिम फैसला राज्यपाल को ही लेना है। ऐसे में वाइस चांसलर के नाम पर भी नीतीश कुमार की राज्यपाल के साथ चर्चा की खबरें हैं। ये मुलाकात पूरी तरह से बजट सत्र से जुड़ी मानी जा रही है, लेकिन बीजेपी की तरफ से कुछ और ही दावे शुरू हो गए हैं। इस बीच जेडीयू ने कहा कि राज्यपाल से मुख्यमंत्री की मुलाकात उनका संवैधानिक दायित्व है।
नीतीश तो पलट नहीं रहे, लेकिन आंध्र प्रदेश में जरूर जो नेता पहले कांग्रेस छोड़कर दूसरे दल में चले गए थे वो पलटकर कांग्रेस में वापसी करते हुए दिखाई दे रहे हैं और इसका सबसे ज्यादा नुकसान राज्य की सत्ताधारी पार्टी YSRCP को होता हुआ नजर आ रहा है। पार्टी के एक और सांसद ने इस्तीफा दे दिया है। क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में।
आंध्र प्रदेश में लोकसभा चुनावों के साथ ही विधानसभा चुनाव भी होने हैं और दक्षिण भारत के दूसरे राज्यों की तरह आंध्र प्रदेश में अब कांग्रेस तेजी से मजबूत हो रही है। दूसरे दलों के नेता कांग्रेस में तेजी से शामिल हो रहे हैं। खासतौर पर वो नेता जो पिछले 10 सालों में पार्टी छोड़कर दूसरे दलों में चले गए थे। 4 जनवरी को YSR Sharmila ने कांग्रेस ज्वाइन किया, जिससे जगनमोहन रेड्डी को राज्य में बड़ा झटका लगा। वहीं एक बार फिर से जगनमोहन रेड्डी को बड़ा झटका लगा है। नरसरावपेट के सांसद लाबू श्रीकृष्ण देव रायलू ने मंगलवार को पार्टी के साथ साथ संसद की सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया। उन्होंने घोषणा की कि पार्टी में हालिया घटनाक्रम के मद्देनजर उन्होंने YSRCP की प्राथमिकता सदस्यता और लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। ऐसा माना जा रहा है कि कृष्ण देव रायलू कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के हिसाब से कृष्ण देव रायलू कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष YSR Sharmila के संपर्क में हैं। शर्मिला के कांग्रेस में शामिल होने के बाद अब वो भी कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं।
आंध्र प्रदेश में कांग्रेस तेजी के साथ मजबूत हो रही है। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि अब चुनाव टीडीपी हो या YSRCP, मुख्य मुकाबला कांग्रेस के साथ ही होगा। कांग्रेस मजबूत हो रही है तो दूसरी तरफ एनडीए मुश्किल में दिख रहा है, खासतौर पर महाराष्ट्र में जहां एनडीए की सरकार है। राज्य के मराठा आंदोलन ने पूरे एनडीए की नींद उड़ा दी है। तो क्या है मराठाओं की मांग और कैसे मुश्किल में दिख रही है राज्य की एनडीए सरकार, देखिए इस रिपोर्ट में।
महाराष्ट्र में लंबे समय से मराठा समुदाय आरक्षण की मांग कर रहा है, लेकिन सरकार है कि सुनने को तैयार नहीं है। जब जब प्रदर्शन होता है तब तब केवल सरकार आश्वासन देता है।
लेकिन उसे पूरा नहीं किया जाता है। इसी का नतीजा है कि एक बार फिर से मराठा आंदोलनकारी सड़कों पर उतर चुके हैं। मराठा आरक्षण आंदोलन के नेता मनोज जारंगे पाटिल की पदयात्रा मंगलवार को पुणे के रंजन गांव से मुंबई की ओर बढ़ गई है। आज पदयात्रा का चौथा दिन है। जारंगे ने कहा कि हम अपनी मांग पर अड़े हुए हैं। उम्मीद है कि हमें मुंबई के आजाद मैदान या शिवाजी पार्क में प्रदर्शन की इजाजत दी जाएगी। मनोज जारंगे मराठाओं के लिए आरक्षण को लेकर तत्काल लागू करने की मांग कर रहे हैं। उन्होंने 20 जनवरी को जालना से मुंबई तक के लिए पदयात्रा शुरू की थी। आपको बता दें कि ये पदयात्रा 26 जनवरी को मुंबई पहुंचेगी। उन्होंने कहा था कि अगर महाराष्ट्र सरकार आंदोलन को नजरअंदाज करेगी तो वो मुंबई में भूख हड़ताल करेंगे। जारंगे की ये मांग राज्य के मराठाओं को कुनबी समाज में शामिल करने की है। इससे पूरी कम्युनिटी ओबीसी की श्रेणी में आ जाएगी और आरक्षण का लाभ ले सकेगी। आपको बता दें कि इससे पहले 25 अक्टूबर 2023 को मनोज जारंगे ने जालना जिले के अंतराबली सराटी गांव में भूख हड़ताल शुरू की थी। मांग वही, मराठा समुदाय को ओबीसी का दर्जा देकर आरक्षण दिया जाए। 9 दिनों में आंदोलन से जुड़े 29 लोगों ने अपनी जान दे दी थी। इसके बाद राज्य सरकार के 4 मंत्रियों धनंजय मुंडे, संदीपान भुमरे, अतुल सावे, उदय सामंत ने जारंगे से मुलाकात कर भूख हड़ताल खत्म करने की अपील की थी। उन्होंने स्थायी मराठा आरक्षण देने का वादा किया था। इसके बाद 2 नवंबर 2023 को मनोज जारंगे ने अनशन खत्म कर दिया। साथ ही सरकार को 2 जनवरी 2024 तक का समय दिया था, लेकिन सरकार ने अभी तक इस आरक्षण की मांग को लेकर कोई भी बड़ा फैसला नहीं लिया है, जिसे एक बार फिर से मनोज जारंगे ने ये प्रदर्शन शुरू किया है।
मराठों का मार्च मुंबई की तरफ बढ़ रहा है, जिससे शिंदे सरकार मुश्किल में नजर आ रही है। सरकार को समझ में नहीं आ रहा है कि मराठों को कैसे रोका जाए। दूसरी तरफ supreme court में आज अदानी को लेकर एक ऐसा मामला सामने आया जिसे देख कोर्ट भी हैरान हो गया। तो क्या है मामला, देखिए इस रिपोर्ट में।
अदानी ग्रुप की कंपनी अदानी पावर और जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के बीच विवाद चल रहा है। मामला supreme court में है और कोर्ट में इस मामले की सुनवाई होनी थी। supreme court में जज केस की सुनवाई के लिए तैयार थे। जयपुर विद्युत वितरण निगम की ओर से वकील दुष्यंत दवे भी पेश हुए, लेकिन सुनवाई नहीं हुई और इसके पीछे जो चौंकाने वाली वजह बताई जा रही है वो काफी हैरानी भरी है, क्योंकि जिस मामले की सुनवाई होनी थी वो केस बेंच के सामने सूचीबद्ध ही नहीं किया गया था। दुष्यंत दवे ने जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस PV Sanjay Kumar की खंडपीठ के सामने मुद्दा उठाया तो पीठ ने केस की लिस्टिंग नहीं होने पर हैरानी जताई। दवे ने इसे supreme court की रजिस्ट्री की लापरवाही बताते हुए कहा कि supreme court में ऐसा असंभव है कि केस की लिस्टिंग ही ना हो। दवे ने कहा कि ये बहुत परेशान करने वाला है कि रजिस्ट्री मामलों को सूचीबद्ध नहीं कर रही है। दवे ने दोनों जजों की पीठ से इस मामले में गुजारिश करते हुए कहा कि कोर्ट को न्यायिक आदेश पारित करना चाहिए। इस पर जस्टिस अनिरुद्ध बोस ने पूछा, इसे सूचीबद्ध किया जाना था, तो दुष्यंत दवे ने बताया, सहायक रजिस्ट्रार ने कहा है कि उनके पास इस केस को लिस्ट नहीं करने का आदेश है।
दवे ने इस पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि अगर इस घटना के पीछे सरकार है तो ये अदालत की अवमानना है। उन्होंने खंडपीठ से मामले को आज ही सूचीबद्ध कराने का अनुरोध किया। बाद में अदालत ने मामले को 24 जनवरी को ताजा मामलों के बाद पहले केस के रूप में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध कर लिया। आपको बता दें कि इसी बीच कोर्ट रूम में मौजूद एक और याचिकाकर्ता ने इसी तरह का मामला उठाते हुए कहा कि उन्होंने 20 करोड़ लोगों के हितों से जुड़ी एक जनहित याचिका दाखिल की और उसकी सुनवाई आज ही होनी थी, लेकिन उसे भी लिस्टेड नहीं किया गया है। उस याचिकाकर्ता ने कहा कि उनकी जनहित याचिका को 2 हफ्तों में सुना जाना चाहिए था, लेकिन 8 हफ्ते बीत गए, सुनवाई नहीं हो सकी है। इस पर भी कोर्ट ने कहा कि हम बुधवार को सुनेंगे।
अब कोर्ट भी हैरान था कि मामले की लिस्टिंग क्यों नहीं हुई। जांच होगी, मामला अडानी से जुड़ा है, जिस कारण से बीजेपी भी सवालों में है। तो दूसरी तरफ केंद्र की जांच एजेंसियों से लेकर सुरक्षा बल भी सवालों के घेरे में है। ईडी ने एक और सीएम को समन भेजा है, तो सीआरपीएफ के खिलाफ राज्य सरकार की तरफ से एफआईआर कर ली गई है।
ईडी और झारखंड सरकार के बीच टकराव बढ़ता जा रहा है। बीते दिनों मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ करने के लिए गए थे। अब झारखंड पुलिस ने सीआरपीएफ के जवानों के खिलाफ सेक्शन 144 तोड़ने का मामला दर्ज किया है। ईडी के अधिकारियों ने जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में बीते शनिवार को सीएम सोरेन से पूछताछ की थी, जिस पर सीएम सोरेन ने कहा था कि राजनीतिक रूप से प्रतिस्पर्धा करने में विफल रहने के बाद भाजपा उनकी सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए पर्दे के पीछे से साजिश रच रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के प्रति गलत मंशा रखने वाले संगठनों को कड़ा जवाब दिया जाएगा। बता दें, ईडी से पूछताछ के दौरान 500 सीआरपीएफ जवान सीएम आवास में घुसने की कोशिश करने लगे। सीआरपीएफ की इसी कार्रवाई पर सत्तारूढ़ दल ने इसकी आलोचना की। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने सीआरपीएफ जवानों की कार्रवाई की आलोचना की। उन्होंने कहा ये अवैध था। झारखंड मुक्ति मोर्चा के महासचिव सुप्रिया भट्टाचार्य और विनोद कुमार पांडे ने एक बयान जारी कर कहा कि पूछताछ के दौरान 2000 सुरक्षाकर्मी तैनात थे। सीएम आवास के आसपास सीआरपीसी की धारा 144 लागू किया गया था। तभी बसों में लगभग 500 सीआरपीएफ के जवान बिना अनुमति सीएम आवास घुसने की कोशिश करने लगे। ये अवैध और उत्तेजक है। ये एक साजिश के तहत हुआ और इसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। आपको बता दें कि अब ईडी ने सीएम सोरेन के खिलाफ एक और समन जारी किया है, जिसमें 27 से 31 जनवरी तक पूछताछ के लिए सीएम सोरेन को बुलाया गया है।
और बुलेटिन के आखिर में देखते हैं जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी है तिरछी नजर।
राहुल गांधी की bharat jodo nyay yatra असम सरकार के लिए मुसीबत का कारण बन गई है। वहां की सरकार ने उनकी यात्रा को अब शहर के अंदर तक घुसने नहीं दिया, क्योंकि सीएम को इस बात का डर है कि राहुल गांधी कहीं सड़कों के जरिए लोगों के घरों तक नहीं पहुंच जाएं, और जब वो घरों तक पहुंच जाएंगे तो लोगों के दिलों तक पहुंचने में कितनी देर लगेगी। इसका मतलब साफ है कि राहुल गांधी की यात्रा का मकसद पूरा होता उन्हें दिखाई दे रहा है, इसलिए उन्होंने इस यात्रा को किसी न किसी तरह से आगे नहीं बढ़ने के लिए पूरी कोशिशें कर ली हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया इरफान जी। तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।